संजय जी, जैसा कि अभी आपने बताया कि आपकी पार्टी INDIA गठबंधन का हिस्सा है और अरविंद केजरीवाल PM पद की रेस से दूर हैं, तो आपकी नज़र में कौन से ऐसे नेता हैं जो PM पद के लिए प्रबल दावेदार हैं?
बहुत सारे नेता हैं, नाम तय होने दीजिए, आज मैं बोल दूंगा कल से बवाल शुरू हो जाएगा।
इस सवाल को पूरा कर देता हूँ।
हाँ बोलिए।
मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि अगर नाम आ गया, नारा आ गया, अगर फेस आ जाए और ये डिसाइड कर लिया जाए कि राहुल गांधी को इस INDIA गठबंधन का फेस बनाया जाएगा PM के तौर पर, तो आप सभी को कोई गुरेज है?
देखिए, ऐसा है कि मैं तो ये कह रहा हूँ कि सामूहिक रूप से INDIA का जो अलायंस है वो किसी का भी नाम तय करता है तो उसके लिए हम तैयार हैं।
वो इसलिए भी मैं पूछ रहा हूँ क्योंकि जिस तरीके से अभी जो सर्वे आए उसमें प्रधानमंत्री के बाद अगर देश में सबसे कोई पॉपुलर चेहरा है तो उसमें राहुल गांधी का नाम दूसरे नंबर पर था।
तो इस इसके बारे में जो भी फैसला करना है वो INDIA अलायंस को करना है।
मतलब आम आदमी पार्टी ओके है राहुल गांधी के नाम पर।
मैं कह रहा हूँ जिसके बारे में भी फैसला अलायंस के अंदर होगा, गठबंधन के अंदर होगा, उसको हम लोग मानेंगे। वो किसी का भी नाम तय हो या ना भी तय हो तब भी हम मानेंगे। दोनों परिस्थितियों में हम तैयार हैं, क्योंकि इस देश में चुनाव पहले भी ऐसे हुए हैं जिसमें कोई चेहरा तय नहीं था। 2004 में कोई चेहरा नहीं था, 2004 के बाद सरकार बनी और 10 साल वो सरकार चली यूपीए की। तो इसलिए जो भी फैसला INDIA अलायंस का होगा उसको हम लोग मानेंगे।
आपको क्या लगता है बेस्ट ऑप्शन क्या है कि बिना चेहरे के जाएं या चेहरे के साथ जाएं?
नहीं, अगर कोई चेहरा तय होता है तो अच्छी बात है।
एक चीज़ और मेरे को जाननी है कि हमें लग रहा था कि INDIA की जो मुंबई वाली मीटिंग है यहाँ पर कन्वीनर बन जाएगा, कन्वीनर क्यों नहीं बना, कोई संयोजक क्यों नहीं बना?
जब अपना पटना की मीटिंग हुई तब भी आप लोगों ने कहा कि वहाँ पे संयोजक बनना है, नहीं बना। उसमें फिर ये तय हुआ कि साहब दिल्ली का जो बिल है उस पर INDIA गठबंधन हमको सपोर्ट करेगा और बहुत अच्छे से सारे दलों ने सपोर्ट किया और खड़गे जी ने उसकी अगुवाई की, लीडर ऑफ अपोजिशन जो हमारे हैं, जिनको अभी इतना अपमान किया सरकार ने कि वन नेशन वन इलेक्शन की कमेटी में भी नहीं रखा। तो उसके बाद बेंगलोर की मीटिंग हुई, तब भी ये चर्चा थी कि कन्वीनर बनेगा, नहीं हुआ। मुंबई की मीटिंग में भी चर्चा थी, तो मुंबई की मीटिंग में ये तय हुआ कि साहब पहले ये कमेटियाँ बनेंगी और उसमें सबके नाम जो आपके सामने आए हैं वो नाम तय हुए। अब मैं समझता हूँ धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, इसके बारे में भी फैसला हो जाएगा आगे।
एक चीज़ और है कि बराबर बात हो रही है कि स्टेट में इलेक्शन लड़ेंगे, फिर वो गठबंधन कैसे चल पाएगा। क्या इसका बेस्ट ऑप्शन आप ये तलाश रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में जैसे ग्यारह सीटें हैं तो एक पर आप बात कर लो, एमपी में उनतीस हैं तो एक पर आप मान जाओ, या फिर राजस्थान में पच्चीस सीटें हैं तो उसमें एक पर मान जाओ। मतलब कि आम आदमी पार्टी केवल बीस सीटों पर बात नहीं करना चाहती, वो ज़्यादा पर बात करना चाहती है। यानी बीस मतलब मैं बता देता हूँ कि तेरह प्लस सात दिल्ली की।
ऐसे किसी भी काल्पनिक सवाल का मैं जवाब नहीं देना चाहता।
काल्पनिक नहीं है, मतलब मैं जानना चाहता हूँ।
जब एक कोऑर्डिनेशन की कमेटी बनी है, कैंपेन की कमेटी बनी है, जब सारे लीडर्स मिल रहे हैं, आपस में बात कर रहे हैं, वो तय करेंगे ना कि किसको कहाँ से लड़ना है।
अब मैं यहाँ पे इस कार्यक्रम में कैसे बता दूं कौन सी पार्टी कहाँ से चुनाव लड़ेगी।
जनरली डिस्कशन करते हैं तो उत्तर प्रदेश में जब INDIA की बात करते हैं तो हम गिनते हैं एसपी, कांग्रेस और आरएलडी। क्या हम आम आदमी पार्टी को छोड़ देते हैं? हम आम आदमी पार्टी को भी वहां पर काउंट करें कि साहब उनको भी एक आध सीट मिल सकती है?
काउंट करिए, मिल जाए तो अच्छा है। <laughs> मैं कह रहा हूँ ये ऐसा मुद्दा है जिस पे आपके लिए भी, आप भी यहाँ बैठे होंगे तो जवाब देना संभव नहीं है। जब एक अलायंस बना, सुन तो मैं सुन तो लीजिए, अलायंस जब एक बना है और उसमें ये जिम्मेदारी दी गई है कि भाई अक्टूबर तक एक टाइम लिमिट हम तय करते हैं और तब सीट शेयरिंग का फैसला उस समय होगा, तो मुझे लगता है कि उनको मौका दीजिए, सब मिलके तय करें कौन कहाँ से लड़ेगा, कौन कहाँ से लड़ेगा, कितनी सीटों पे लड़ेगा, उनको मौका मिलना चाहिए, वो तय करें आपस में बैठ के बातचीत करके।